ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। एक बार फिर फायरिंग, कल रामभक्त फायरिंग कर रहा था और आज कपिल गुज्जर फायरिंग कर रहा है। वही फिरका परस्त सोच, वही गोडसे की सोच और फिक्र पर चलता है ये भारत देश। जिस बात का डर था उसी राह पर चल पड़ा है भारत देश। भारत में अपनी सियासत को चमकाने के चक्कर में कितनी घटिया मियार पर जाते हैं सियासतदान, इसका एक बार फिर एहसास होता जा रहा है। आखिर इन लोगों को ओहदे का पास और लिहाज क्यों नहीं रहता? अपने ही देश के लोगों को, खासकर समाज के मखसूस तबके को कुछ भी कह देना, फिर उस पर अफसोस भी ना करना, वह इनकी फितरत बनती जा रही है। आम आदमी पार्टी के संजय सिंह ने भाजपा को तमाम तशद्दुद को जिम्मेदार ठहरा रही है। तीस जनवरी को जामिया मिलिया के इहाते में दहशतगर्दाना हमला करने वाला रामभक्त उसी दिन अपनी रिवॉल्वर लहराते हुए कह रहा था, ये लो आज़ादी, जबकि महात्मा गाँधी का कत्ल भी बहत्तर साल पहले इसी विचारधारा के नाथूराम ने किया था। पहले इसकी उम्र 21 बताई गई, फिर 19 बताई गई और आखिर में इसे नाबालिग बताया गया। असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि अगर गोली चलाने वाला मुसलमान होता तो उसे वहीं का वहीं खत्म कर दिया होता, लेकिन ऐसा लग रहा था कि पुलिस तमाशाई बनकर नजारा देख रही थी और बड़े प्यार से उसे ले गई जैसे किसी मेहमान को ले जाते हैं। खैर, एक बार फिर दहशतगर्दाना हमला आज शाहीन बाग में किया गया, पर अब रामभक्त की जगह कपिल गुज्जर था। फिरका परस्त कपिल गुज्जर ने एक बार फिर पिस्टल लहराते हुए ये जुमले कहे कि भारत में सिर्फ हिंदू रह सकते हैं और यहाँ ये हिंदुओं का देश है। आजकल राष्ट्रवादी बनने के लिए जो नारा लगा लगाया जाता है, जय श्री राम का नारा भी इसने बाकायदा लगाया। मतलब यह भी किसी खतरनाक साजिश की तरफ इशारा करता है। कहा यह जा रहा है कि दिल्ली के इंतखाबात में भाजपा को हारने का डर सता रहा है और किसी तरह से खून खराबा और फसाद के जरिए तशद्दुद फैलाकर जीत हासिल करने का मंसूबा चलाया जा रहा है। वजीर आला केजरीवाल ने ट्वीट के जरिए अमित शाह को इशारा दिया कि वाह अमित जी वाह, अब इंतखाबात में जीत हासिल करने के लिए फायरिंग करनी पड़ रही है। वहीं दूसरी ओर शाहीन बाग की खवातीन ने फिरका परस्त और गोलियां चलाने वालों को कहा कि ऐसे गोलियों से हम डरने वाले नहीं हैं, आप जितना चाहे गोलियां चलाओ पर हम एहतजाज से हटने वाले नहीं हैं। वहीं दूसरी ओर उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने एहतजाज करने वालों को देश विरोधी कहा और इन्हें कश्मीर से जोड़ा। इससे पहले भी अनुराग ठाकुर की तरह एहतजाज करने वालों को गोली मारने के बाद यही योगी आदित्यनाथ ने कही थी। अब तो सभी के सभी भाजपा ही खुलकर मुसलमानों के खिलाफ बोलना शुरू किए हैं। प्रधानमंत्री कहते हैं कि देश के दुश्मनों को इनके कपड़ों से पहचाना जाता है, तो गृहमंत्री कहते हैं कि शाहीन बाग वालों को करंट लग जाना चाहिए। अनुराग ठाकुर कहते हैं दिल्ली के मस्जिदों को गिरा दूंगा और जनता को उकसाने के लिए गोली मारो सालों को कहते हैं। भाजपा प्रवक्ता संबित पात्रा शाहीन बाग वालों को देशद्रोही कहते हैं। आखिर तमाम भाजपा चाहते क्या है? संविधान की बात करते तो हैं, फिर संविधान पर अमल कोई नहीं करता। अब तो भारत की जनता को न्याय व्यवस्था पर भरोसा करना मुश्किल होता जा रहा है। सवाल यह भी उठाया जा रहा है, क्या अब आरएसएस के गुंडे पुलिस के लिबास में घुसकर जुल्म करेंगे? जिस तरह से पिछली कुछ वारदातों पर नजरसानी करते हैं तो शक यकीन में बदलने लगता है। पुलिस की मौजूदगी आखिर किस लिए होती है? क्या गृह मंत्री के इशारे पर सब कुछ हो रहा है? जामिया मिलिया में जो लाठीचार्ज हुआ और फिर जेएनयू में गुंडों की भीड़ को पकड़ने की बजाय तमाशाई पुलिस का तमाशाई होना, यह दलील है कि किसी के इशारे पर या किसी के दखल के बगैर यह हो नहीं सकता। राम भक्त और आज का कपिल गुज्जर की गिरफ्तारी भी शक के दायरे में आ रही है। आम आदमी पार्टी की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस और बार बार कहना कि भाजपा पुलिस के जरिए बड़े हादसे को अंजाम देना चाहती है। संजय सिंह ने आज फिर कहा कि हार के डर की वजह से भाजपा किसी भी निचले मियार पर उतर सकती है और इन, इन इंतखाबात को आगे धकेलना है या फिर हार के डर से वो इंतखाबात में ध्रुवीकरण करना चाहती है। पर इन तमाम बातों का हल क्या हो सकता है? क्या देश किसी अंधेरे में तो गुम होता नजर नहीं आ रहा? घनघोर अंधेरा में चिराग की उम्मीद की जा सकती है, पर चिराग ही घर को जलाने पर आमादा हो तो क्या कर सकते हैं? ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।